हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आशा करती हूँ आप अच्छे स्वस्थ प्रसन्न होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। मौसम की अगर बात करें उत्तराखंड में तो अच्छा नहीं हो रहा। आज मौसम बादल लगे हैं, काफ़ी ठंड है। तो सोचा कि कुछ अलग सा नाश्ता बनाया जाए और आपके साथ एक वीडियो शेयर किया जाए। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आप चैनल पर नए बने हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑल पर रखें ताकि जो भी वीडियो मैं डालती हूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और पुराने हैं तो प्लीज़ कमेंट के साथ ज़रूर आएँ ताकि आपका कमेंट प्यार से रिटर्न हो सके। देख सकते हैं मैंने आधे के जी लिए हैं आलू, साथ में लिया है हरा धनिया, हरी मिर्ची और ग्रेटेड अदरक और साथ में लिया है मैंने चार पीस ब्रेड के। और ये लिया है मैंने प्लेट में कॉर्नफ्लोर सौ ग्राम करीब। तो इसे हम एक अलग सा नाश्ता बनाने वाले हैं। इसमें हम चीज़ डालेंगे। चीज़ मैं दिखाना भूल गई हूँ, अभी आपके साथ शेयर करेंगे। आप ब्लॉग में ऐसे ही बने रहिएगा। तो चलिए आज कुछ अलग सा नाश्ता बनाते हैं। मैं भी पहली बार ट्राई कर रही हूँ, उम्मीद करती हूँ अच्छा ही बनेगा और आप लोगों को पसंद आएगा। तो चलिए देखते हैं क्या बनाते हैं। ये मैंने इसमें मिला दिया है नमक। ये मैं ले रही हूँ सैदा नमक। आप चाहें तो कोई भी आयोडाइज नमक इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं सैदा ही नमक का इस्तेमाल करती हूँ, इसलिए मैंने वही लिया है। साथ में हम इसमें डालेंगे कश्मीरी मिर्च कलर के लिए और ये हरी मिर्चें जो मैंने काट रखी हैं, हरी मिर्च, हरा धनिया, अदरक, ये सब हम इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। ये मैंने कलर के लिए कश्मीरी मिर्च लिया इससे इसका कलर बहुत अच्छा आता है। ये तेज़ नहीं है, बस कलरफुल बनाएगी आपके नाश्ते को। ये हरा धनिया बहुत सारा लिया है मैंने और हरी मिर्चें ली हैं, साथ में कद्दूकस वाला अदरक लिया है। तो ये सब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और ये लिया है मैंने कॉर्नफ्लोर, इसमें जितनी ज़रूरत है हम इसको हिसाब से मिक्स करेंगे, क्योंकि आलू को बाइंड करने के लिए कॉर्नफ्लोर या मैदे का इस्तेमाल किया जाता है। आप चाहें तो कॉर्नफ्लोर अच्छा होता है, ज़्यादा वो क्रंची नाश्ता बनाता है। और अगर आपने मैदा लेना है तो आप वो भी ले सकते हैं, लेकिन मैदा अजीब सी स्मेल देता है। ये मैंने गूँद लिया है, गूँद के ये ऐसा बना है डो, आप देख सकते हैं। बहुत गीला भी नहीं है, बहुत टाइट भी नहीं है। तो इससे हम छोटी छोटी पूरियाँ साइज़ की रोटियाँ बेलेंगे, उसको कट कर लेंगे किसी छोटे कटोरे से। ऐसी रोटी तो बेल नहीं सकती है, छोटे छोटे कटोरे से निकाल के इसके डिज़ाइन से निकाल लेंगे। अब दिखाते हैं आपको, चलिए फिर इसको हम तल के दिखाएंगे। मैंने एक रोटी सी बना ली है, बहुत मोटी नहीं बनाई है, पतले पतले बनाए हैं मैंने। आप चाहें तो मोटे मोटे भी बना सकते हैं, क्योंकि ये बैटर पूरा आलू का ही है। इसमें मैंने प्याज का इस्तेमाल नहीं किया है बस, क्योंकि प्याज बाहर आ जाता है। ये मैंने इस तरह से सारी टिकिया टाइप की बना ली हैं। इसके अंदर हम भरेंगे चीज़ और चीज़ के साथ हम भर के आपको ये छोटा सा नाश्ता बना के दिखाएंगे। इसे आप चीज़ टिकिया भी कह सकते हैं, या मैंने तो ये गोल आकार में दिए हैं, आप चाहें ट्रायंगल। ये देखिए फ्रिज में चीज़ जम गई थी तो मैंने पैकेट बहुत ज़ोर से पटका, वो ख़राब हो गया है, खुल गया है, देख सकते हैं आप। मैंने थोड़ा सा निकाली है, इसमें जितना भरा जाएगा हम उतना लेते रहेंगे। और चीज़ क्या है, गर्मी में मेल्ट हो जाती है आग में, फिर भी देखते हैं कितना इसके अंदर रहती है। ये मैंने इस तरह से छोटी लोई ली है, उसके ऊपर मैंने चीज़ भरी और साथ में दूसरी लोई से मैंने इसको बंद कर दिया है। इस तरह हम छोटी छोटी पूरियाँ स्टाइल में इसमें चीज़ भर के हम इसको फ्राई कर लेंगे। और इसमें परफेक्ट नमक, परफेक्ट मिर्च, परफेक्ट हरा धनिया, सब कुछ एक बराबर हो रहा है। कच्चा अदरक मैंने इसमें डाला है, जो फ्राई करने से इसका टेस्ट और अच्छा आएगा। तो एक एक करके हम इस तरह से भर लेंगे इसको और सारी पूरियाँ हम देखते हैं, आपको दिखाएंगे कि कैसे बनते हैं। तेल हमारा गर्म हो गया, ये ऐसे मैंने बंद कर ली है। दो टाइप की रोटी मैंने मिलाई, दोनों छोटी छोटी।
थोड़ा सा मेरा ये <laughs> जो एंगल हो रहा ख़राब हो जा रहा है बार बार क्योंकि वो स्टैंड जो है ना हिल जा रहा है किचन में रखने में। तो ये मैं इस तरह से बना रही हूँ। इसी तरह से हम सारी भर लेंगे, देख सकते हैं आप, मैं दूसरी भर रही हूँ ये। और इसके ऊपर आप चाहें तो इसमें बड़ी लोई भी बना सकते हैं। बड़ी लोई में आप ऐसी चीज़ भरें और थोड़ा लोई मोटी बनाएँ ताकि बाहर ना निकले चीज़ और उसको ऐसे गोल करके रोटी के साइज़ के आप इसको ऐसे भी बना सकते हैं। लेकिन मुझे इस तरह से ही ट्राई करके देखना था तो मैंने छोटी छोटी लोइयाँ कटोरे से काट ली हैं। उसके बाद मैंने इसको इस तरह से बना के इसके एक के ऊपर एक रख के ऐसे बना दी है। मैं हर तरह, हर जो लोई है उसमें मैं इस तरह से भर के आपको दिखा रही हूँ। ये गर्मी में चीज़ निकलने का डर रहता है बाहर, क्योंकि जितना आग होगा चीज़ तो गर्मी से मेल्ट होती है, आपको पता है। कितना उसके अंदर रह पाती है पता नहीं, मैं ट्राई करूँ, लेकिन खाने में ये बहुत टेस्टी होती है, क्रंची सी। कॉर्नफ्लोर की वजह से ना ये बहुत क्रंची नाश्ता बनता है। इस तरह से हम सारा इसको तल लेंगे एक एक करके, और मैं बहुत सारी बनाने वाली हूँ ब्रेकफास्ट में। इसमें आप इसका इस्तेमाल सैंडविच के साथ, जैसे चीज़ स्लाइस लगाई आपने, ये चार टिकिया सी लगाई और साथ में ओनियन कटा हुआ टमाटो या ग्रीन सैलेड ऐसे डाला, उसके ऊपर दूसरी सैंडविच लगाई तो आप इसको खा सकते हैं मेयोनी वगैरह डाल के। और चाहें तो आप इसको चाय के साथ स्नैक्स के तौर पे भी ले सकते हैं। तो मेरा तो चाय के साथ खाने का मन हो रहा था इसको, इसलिए मैंने इस तरह से बनाई है। थोड़ा सा ये तलने में ज़रा टाइम ज़्यादा लेती है क्योंकि डबल तरफ़ से आलू है, बीच में चीज़ है, तो हम इसको धीरे आँच में बनाएँगे। आप देख सकते हैं गैस की लो कितनी सिम है, नहीं तो एकदम जल जाएगी। तो थोड़ा सा पहले हम इसको कम आँच में पकाएँगे, उसके बाद हम इसको थोड़ा सा आँच फुल करेंगे जिससे ये हमारे अच्छी तरह से सिक जाए। ये देख सकते हैं मैं नज़दीक दिखा रही हूँ आपको। अभी मुझे लगता है कि मुझे हाथ से मोबाइल पकड़ के आपको दिखाना चाहिए कि कैसी बन रही हैं। दिखाते हैं आपको बहुत ये चीज़ गर्मी से बाहर निकलने लगी, आप देख सकते हैं बहुत कलरफुल ये नाश्ता बना हुआ है। जैसे मैं सोच रही थी पता नहीं कैसे होगा, सारी चीज़ बाहर आ सकती है, लेकिन आई नहीं है। चीज़ इसके अंदर मेल्ट हो गई होगी पक्का और बनती बहुत अच्छी है। चीज़ से ये जो सॉर्ट होते हैं ना, बहुत स्वाद होते हैं। पहली बार मैंने ट्राई किया और मुझे लगता है कि मैं सक्सेस रही हूँ, तो आप भी ट्राई कर सकते हैं। बस आलू के बैटर में आपने कसा हुआ अदरक, साथ में हरी मिर्ची बारीक कटी हुई, हरा धनिया और थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर, साथ में आलू कद्दूकस किए हुए, उससे ये बनाने हैं। नमक स्वाद अनुसार आपने इस्तेमाल करना है, कश्मीरी मिर्च कलर के लिए डालनी है। तो ये बन रहे हैं हमारे और एकदम ये फूल गए हैं, देख सकते हैं आप। इस तरह से हम इसको सारे तल लेंगे और ये बहुत क्रंची नाश्ता होता है। पूरे एक साथ तल के फिर आपको हम दिखाएँगे। अभी तो मैं पहला खेफ ही ये डाल रही हूँ, बन रहा है अच्छी तरह से नाश्ता, क्योंकि ये जब खाते जाओ ना तो बहुत स्वाद होता है। मैंने एक बार बहुत पहले ट्राई किया था, लेकिन मैंने इसके साथ ब्रेड में रोल करके किया था। आज मैंने खाली सिर्फ आलू का बैटर के साथ ये ट्राई किया है कि अगर फटेगा तो फिर ब्रेड ब्रेड के साथ करेंगे। मैंने बाइंड करने के लिए इसमें चार स्लाइस ब्रेड के आपने देखा था, जिनके कॉर्नर मैंने एजेस हटा लिए थे, वो मैंने इसमें मिक्स किया है। तो बताइएगा ज़रूर, ये कैसे देख सकते हैं आप, बिल्कुल जैसे हम गोलगप्पे खाते हैं ना, घर में बने हुए होममेड गोलगप्पे आते हैं ना, तो उस तरह से ये फूल गए हैं। चीज़ की वजह से फूले हैं नहीं मालूम, या कैसे फूले हैं नहीं मालूम, लेकिन ये चीज़ में मेल्ट हो गई होगी, चीज़ तो दिखेगी नहीं, फिर भी आपको दिखाएँगे कि कितनी चीज़ है, लेकिन स्वाद ये पूरा देगी। तो इस तरह से हम इसको धीमी आंच में तल लेंगे और तलने के बाद इसको जब गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व करेंगे। अभी पूरे, अभी तो मैंने एक बार तले हैं और दोबारा से मैं फिर से तल रही हूँ। ये बहुत सारी रोटियाँ मैंने बनाई थी छोटी छोटी, आपने देखा होगा। सारे सारे हम तल के फिर आपके साथ शेयर करेंगे, तो आप ब्लॉग में ऐसे ही बने रहिएगा।
तो दोस्तों ये सारे मैंने तल लिए हैं, देख सकते हैं हाँ बहुत क्रंची हो रहे हैं एकदम और चीज़ इसके अंदर बुरी तरह मेल्ट हो गई है, आप देख सकते हैं। मुझे डाउट था कि चीज़ मेल्ट हो सकती है। ये लिए है मैंने मेयोनी, इसके साथ डिप करके आप दिखाते हैं, बहुत क्रंची सी आवाज़ आ रही है इसकी। हाँ ये इसमें शोर हो रहा था, इसलिए मैंने म्यूट करके आवाज़ ऊपर से दी है। साथ में मैंने बनाई है गर्मा गर्म चाय और ये बहुत सारे मैंने चीज़ शॉर्ट कह सकते हैं आप इसे, या टिकिया वाले चीज़ वाली टिकिया कह सकते हैं आप। तो मुझे इसका नाम मालूम नहीं है, लेकिन मैंने ट्राई किया इस तरह से और अच्छा बन रहा है नाश्ता, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये आज का ब्लॉग पसंद आएगा। तो प्लीज़ अगर पसंद आता है लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब सब करें, बेल आइकन ऑल पर रखें ताकि जो भी मेरी आने वाली वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और आपका प्यार सपोर्ट का मुझे इंतज़ार रहता है, आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है, तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा, वीडियो फुल वॉच कीजिएगा, एडवर्टाइज मत भगाइएगा। तो आज के लिए इतना ही, अगले ब्लॉग में मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा।